Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. दोस्तों, आज की वीडियो में infytq preparation series में हमारा Day-15 है, जिसमें हम पाइथन के प्रीवियस स्लॉट्स के क्वेश्चन देखेंगे सॉल्यूशन और एक्सप्लेनेशन के साथ। ये हमारा पार्ट 3 है। पार्ट 1, पार्ट 2 हम कवर कर चुके हैं। काफ़ी सारी चीज़ें हमने कवर कर ली है, data structure, object oriented programming. अब हमारी फाइनल प्रिपरेशन चल रही है क्योंकि 26 तो हो गई है, थोड़े ही दिन बचे हैं, तो जितने क्वेश्चंस हम सॉल्व कर सकते हैं उतने सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। मैं डेली बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे वीडियो लाने की कोशिश करूंगा जिससे कि आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकें। आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं, जैसे कि मैंने यहाँ पे ये मेरी पीडीएफ बनाई है, ठीक है, यहाँ पे पीडीएफ बनाई है आज, अ, मतलब जितने भी क्वेश्चन है उससे रिलेटेड जो कि प्रीवियस स्लॉट में पूछे गए थे। तो ऐसी आपको और पीडीएफ चाहिए तो आप ब्लॉग की लिंक पे जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में ब्लॉग की लिंक दे रहा हूँ। ब्लॉग की लिंक पे जाएंगे तो आपको सारी पीडीएफ एक ही जगह पे मिल जाएगी और ब्लॉग की लिंक आप टेलीग्राम चैनल से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें क्लास दे रखी है, फिर यहाँ पे वेरिएबल है, कंस्ट्रक्टर है। अब हमें यहाँ पे ये बताना है कि कितने रेफरेंस वेरिएबल जो हैं वो रिफर कर रहे हैं ऑब्जेक्ट को created in line 1 at the end of line 2। मतलब कितने रेफरेंस वेरिएबल है जो कि रिफर कर रहे हैं ऑब्जेक्ट को जो कि फर्स्ट लाइन में क्रिएट हुआ है और लाइन जो हो रही है 2 में एंड हो रहा है। अब आप यहाँ पे ध्यान से एक समझिएगा, रेफरेंस वेरिएबल किन वेरिएबल को बोलते हैं? ऐसे वेरिएबल जिनको यूज करके हम एक्सेस करते हैं ऑब्जेक्ट को, उनको रेफरेंस वेरिएबल बोल रहे हैं। यहाँ पे लाइन 1 क्रिएट क्या हो रही है, पुलिसमैन जो है वो ऑब्जेक्ट बनाना है, जो ऑब्जेक्ट बना रहा है जो कि रेफर्ड है इस पर्टिकुलर वेरिएबल से, ठीक है, रेफर्ड हो रहा है पुलिसमैन 1 से। फिर दूसरा क्या है कि यहाँ पे लाइन 2 भी क्रिएट कर रही है। अगर हम इसकी बात करें, जैसे लाइन 1 लाइन 2 इनको मत देखिए, जैसे ये फर्स्ट पॉइंट है, सेकंड पॉइंट, तो यहाँ पे क्या होगा कि पुलिसमैन ऑब्जेक्ट जो है, यहाँ पे भी पुलिसमैन ऑब्जेक्ट बन रहा है, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट बन रहा है जो कि रेफर्ड है इससे। अब लाइन 3 क्रिएट कर रही है पुलिसमैन 3 रेफरेंस वेरिएबल जो कि रिफर्ड है, जो कि ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ है सेकेंड लाइन में। फिर इस टाइप से लाइन 4, फिर लाइन 5, मतलब, अ, third point, fourth point, fifth point. अब यहाँ एंड तक, यहाँ पे टोटल दोस्तों, अब जब आप इन्हें देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, जैसे कि यहाँ पे क्या हुआ, रेफरेंस वेरिएबल क्रिएट हुआ, फिर रेफरेंस वेरिएबल क्रिएट हुआ, तो ये क्या हो रहा है, रेफरेंस वेरिएबल को यूज करके हम रिफर मतलब एक्सेस कर रहे हैं ऑब्जेक्ट को, और एक ऑब्जेक्ट जो रहता है वो एक या एक से ज़्यादा रेफरेंस वेरिएबल से रिफर्ड भी हो सकता है, ठीक है। तो एट दी एंड जब हम लाइन 2 खत्म हो जाएगी तो एट दी एंड हमारे पास 3 रेफरेंस वेरिएबल यहाँ पे आ जाएंगे। I hope आपको ये समझ आया होगा। इसी के साथ साथ क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं कि कौन से फॉलोइंग फंक्शन सिग्नेचर्स इनकरेक्ट है। देखिए आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये डिफाइन फंक्शन है argument one, argument two, argument three, keyword argument है। जब हमें नहीं पता होता कि कितने नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स आने वाले होते तो हम इसका यूज़ करते हैं। पर यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये एक सिंटैक्स एरर है या तो ये इनवैलिड सिंटैक्स है, क्योंकि इस टाइप से नहीं होता है। अगर हमें बताना है तो हम एक ही बार में बता सकते हैं, तो यहाँ पे एरर आएगी। हमें यह बताना है कि कौन सी फंक्शन सिग्नेचर इनकरेक्ट है, ठीक है। अब आप यहाँ पे थर्ड चीज़ को ध्यान से देखिए, सेकंड को ध्यान से देखिए, फंक्शन टू है, आर्ग्यूमेंट फोर है, टेन है, आर्ग्यूमेंट फाइव है। कभी भी याद रखिएगा, नॉन डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट जो रहता है वो फॉलो करता है डिफॉल्ट, डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट को, तो यहाँ पे एरर आ जाती है। तो ये भी गलत होगा क्योंकि यहाँ पे नॉन डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट जो कि फॉलो कर रहा है डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट को, ठीक है। अब थर्ड वाले पे देखेंगे तो यहाँ पे ये फॉलो नहीं कर रहा है स्टार्टिंग में, या हम ये बोल सकते हैं। तो यहाँ पे जब हम इस चीज़ को देखेंगे तो ये यहाँ पे कोई भी एरर नहीं थ्रो करेगा, भले ही यहाँ पे पास पास है, पास से एरर नहीं आती है दोस्तों, पर आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि अगर हमने यही मिस्टेक कर दी तो यहाँ पे गलती हो जाएगी। तो इसका आंसर जो है वो ये है कि फॉलोइंग फंक्शन सिग्नेचर्स कौन सी इनकरेक्ट है, तो फर्स्ट और सेकंड। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, function one and function two only, मतलब ये जो रहेगा हमारा फोर्थ वाला करेक्ट आंसर रहेगा। अब यहाँ पे मैं पेंट ब्रश खोल लेता हूँ क्योंकि अब हमारे पास कोडिंग के क्वेश्चन आएंगे, तो कोडिंग के क्वेश्चन के लिए मुझे आपको पूरा अच्छे से समझाना पड़ेगा। तो कोडिंग के क्वेश्चन दोस्तों अक्सर जो रहते हैं वो, अ, मतलब आपको अच्छे से पूरे पता होना चाहिए, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाए। देखिए कि अब हमें निकालना है इस आउटपुट, ठीक है, हमें इसका जो है वो आउटपुट निकालना है इस कोड का। ध्यान से देखिए, हमारे पास इनपुट लिस्ट क्या है, zero two one three zero. तो हमने यहाँ पे इनपुट लिस्ट ले ली zero two one three zero, ठीक है। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, वैल्यू की, अ, वैल्यू उन्होंने क्या दे दी, एक वैल नाम का वेरिएबल बनाया जिसकी वैल्यू उन्होंने दे दी ज़ीरो। अब यहाँ पे उन्होंने एक वाइल लूप लगा रखा है। वाइल लूप में length of input list is not equals to one, तो लेंथ क्या है इनपुट लिस्ट की, तो लेंथ देखिए zero one two three zero मतलब one two three four five, तो हमारे पास लेंथ क्या आ गई, फाइव आ गई। अब five is not equals to one, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए five not equals to one है, तो ये क्या कंडीशन है, ये कंडीशन ट्रू है, तो यहाँ वाइल लूप में अंदर जाएगा। फिर input list dot pop one, तो ये क्या है, ये इंडेक्स ज़ीरो है, ये इंडेक्स वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप ध्यान से समझिए, यहाँ पे क्या होगा कि ये रिमूव हो जाएगा, क्योंकि हमें क्या बोला है, पॉप कर दो, जो इंडेक्स वन पे वैल्यू है उसको पॉप कर दो इनपुट लिस्ट में, तो हम इसको पॉप कर देंगे, तो हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो वन थ्री और ज़ीरो, ठीक है। इसके बाद आप ध्यान से देखिए input list dot remove input list of zero, ठीक है। इनपुट लिस्ट ऑफ रिमूव मतलब हमें रिमूव करना है जो कि ज़ीरो इंडेक्स पे, तो यहाँ पे ज़ीरो इंडेक्स पे क्या है, ज़ीरो इंडेक्स पे है zero, zero index, one index, two index, three index. आप इस चीज़ को मत देखिए, वैल्यू की वैल्यू है, ठीक है। ज़ीरो वन थ्री ज़ीरो, तो हमने यहाँ पे ज़ीरो को हटा दिया क्योंकि हमें इसे रिमूव करना है, तो हमारे पास क्या आ गई वैल्यू वन थ्री ज़ीरो, ठीक है।
अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, input list dot append, append का मतलब क्या होता है कि सबसे लास्ट में ऐड हो जाओ, तो वैल प्लस वन, तो वैल्यू की, यहाँ पे वैल्यू की वेल की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है, तो ज़ीरो प्लस वन हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या ऐड हो जाएगा, ज़ीरो प्लस वन मतलब वन, तो यहाँ पे लास्ट में क्या ऐड हो जाएगा, ज़ीरो प्लस वन, फिर वैल्यू को फिर वन से बढ़ाओ, जैसे वो ज़ीरो था तो वन से बढ़ेगा। तो अब अनदर कंडीशन किसके लिए चेक करेगा, अनदर कंडीशन, अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए हमारे पास कितनी वैल्यू आ गई, हमारे पास जब हमने इसको सॉल्व करा, ये, ये आपको समझ आया होगा कि ये वन कहाँ से आया है, हमने वैल्यू को जोड़ दिया, मतलब ज़ीरो प्लस वन वन हो जाएगा, फिर वैल्यू को बढ़ाएंगे। अब यहाँ पे आप इसकी ध्यान से लेंथ देखिए, इसकी लेंथ क्या हो गई, वन टू थ्री फोर, तो अब ये लेंथ वापस ऊपर जाएगी और कंपेयर होगी, ठीक है। कैसे कंपेयर होगी, इसी हिसाब से कंपेयर होगी, जैसे कि four is not equals to one, तो ये क्या कंडीशन है, ये कंडीशन जो है वो ट्रू है, ठीक है, क्योंकि फोर जो है वो not equal है वन के, तो इस टाइप से ये कंडीशन चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी, और ये कब तक चलेगी, जब तक कि यहाँ पे ये कंडीशन जो है फॉल्स नहीं हो जाती। तो हमारे पास इसका आंसर जो है वो लिस्ट फोर आ जाएगा जब आप इसे रन करेंगे। मैंने ये सारे कोड रन कर लिए हैं दोस्तों, आप भी इन्हें एक बार रन कर सकते हैं। बस मैं आपको यहाँ पे कंसेप्ट समझाते जा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे वीडियो लंबी ना हो, इसी के साथ साथ आपको कंसेप्ट जो है वो एकदम अच्छे से यहाँ पे ही समझ आ जाए। इसी के साथ साथ इसका आंसर जो है वो फोर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे लास्ट में जो मीन्स यहाँ पे जो लास्ट में वैल्यू बचेगी या पूरी जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो इसका फोर आएगा आउटपुट। आप आउटपुट चेक कर सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ बढ़ते हैं और इसमें देखते हैं कि क्या आउटपुट आएगा इस कोड का। ये क्वेश्चन हमने पहले भी कर रखा है, मतलब इससे मिलता जुलता क्वेश्चन हमने पहले भी कर रखा है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, रिट्रीव नंबर नंबर वैल्यू जैसे सेवन फोर है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए इसने क्या करा, मैं इसे क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। आपको दोस्तों यहाँ पे हर चीज़ जो है वो पूरी प्रॉपर अच्छे तरीके से समझ आना चाहिए। देखिए retrieve number number value, number में क्या है सेवन है और इसमें फोर है, तो मतलब ये नंबर में सेवन है और इसमें फोर है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, if number is less than value is truncating division two, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है सेवन लेस देन है और जो वैल्यू है, वैल्यू है, वैल्यू की वैल्यू फोर है, ठीक है, तो वैल्यू और ये ट्रंकेटिंग डिवीजन हो जाएगा। तो जब ये ट्रंकेटिंग डिवीजन होगा तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगी, वैल्यू टू आ जाएगी। तो ये क्या हो जाएगी, seven is less than two, तो ये कंडीशन तो फॉल्स हो जाएगी क्योंकि सेवन जो है वो छोटा थोड़ी नहीं है टू से। फिर हम एलिफ पार्ट पे जाएंगे तो फिर ये सेवन क्या होगा, seven percentile two is equals to is equals to zero. तो सेवन को जब हम टू से परसेंटाइल, जब भी हम रिमाइंडर निकालते तो ज़ीरो नहीं आता है, तो ये कंडीशन भी फॉल्स हो जाएगी। फिर हम एल्स पार्ट पे जाएंगे तो एल्स पार्ट पता है दोस्तों क्या रिटर्न कर देगा, एल्स पार्ट हमें रिटर्न कर देगा इसकी वैल्यू वैल्यू माइनस वन, हमारी वैल्यू क्या थी फोर माइनस वन, तो ये थ्री हो जाएगा, into retrieve num, retrieve num मतलब ये में जाएगा, फिर सेवन माइनस वन सिक्स हो जाएगा और वैल्यू में क्या हो जाएगा फोर माइनस वन थ्री। इसी टाइप से हमारी ये जो है वो पूरी वैल्यू हो जाएगी, जैसे यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा सेवन, यहाँ पे फोर माइनस वन थ्री, फिर रिट्रीव, फिर seven minus one six, seven minus one six और यहाँ पे फोर माइनस वन थ्री। अब ये इस वाली कंडीशन को वापस से चेक करेगा ऊपर जाके, और ऐसी जितनी भी कंडीशन होगी वो बार बार चेक होगी, बार बार चेक होगी, और जो वैल्यू आएगी आखिरी में हम सबको उनको मल्टीप्लाई करके इसका आंसर निकाल लेंगे। जब आप इसे रन करेंगे तो इसका आंसर थ्री हंड्रेड फिफ्टीन आएगा, क्योंकि यहाँ पे हमें सिर्फ कंडीशन चेक करनी है, बार बार कंडीशन कंडीशन जो है वो चेक हो रही है। कब तक चेक होगी, जब तक इसमें। अब जैसे ये वापस ऊपर जाएगा, जैसे रिट्रीव नम नंबर वन वापस से चेक करेगा कि क्या नंबर वन की वैल्यू है, तो हम नंबर वन की वैल्यू देखेंगे, फिर सिक्स है, फिर थ्री है, तो इस टाइप से कंडीशन चेक करेगा। तो ये कंडीशन चेक करने के लिए आसान रहेगा, तो आप इसमें जाके पूरी अच्छे से कंडीशन चेक कर सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर थ्री हंड्रेड फिफ्टीन है। आप जब इस कोड को रन करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है वो करेक्ट आंसर जो है वो यहाँ पे थ्री हंड्रेड फिफ्टीन ही मिलने वाला है। इसी के साथ साथ अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये क्वेश्चन थोड़े लॉजिकल बेस्ड हैं, आप इन्हें अच्छे से एक बार सॉल्व कर लीजिएगा। इसी के साथ साथ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में ये है कि three utilities problem is mathematical puzzle, जो कि बहुत फेमस प्रॉब्लम है। There are three houses on a planar surface, मतलब तीन हाउस है एक प्लेन सरफेस पे, ठीक है। अब वहाँ पे थ्री यूटिलिटीज़ है, मतलब यूटिलिटीज़ मतलब ज़रूरत है, जैसे कि गैस, फिर वाटर और इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। और तीन हाउसेज हैं, each house need to be connected of each of this three utilities. कौन से डेटा स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे थ्री यूटिलिटीज़ प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए? जैसे यहाँ पे तीन हाउस है ए बी सी, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ए को गैस भी देना है, इलेक्ट्रिसिटी भी और वाटर भी, फिर बी को भी गैस, बी को भी वाटर, बी को भी इलेक्ट्रिसिटी, फिर सी को भी गैस, सी को भी वाटर और सी को भी इलेक्ट्रिसिटी। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम स्टैक का यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि हमको एक चीज़ को भी रिमूव नहीं कर सकते कि पॉप करना है या पुश करना पड़ेगा, हमें तीनों की ज़रूरत पड़ेगी। हम ट्री का भी यूज़ नहीं कर सकते कि किसी एक नोड को रूट बना दें और सभी का यूज़ करें। हैश टेबल का भी यूज़ नहीं कर सकते, इसमें ग्राफ का यूज़ होगा क्योंकि ये ग्राफ की जो है वो एक एप्लीकेशन है दोस्तों थ्री यूटिलिटीज़ प्रॉब्लम, क्योंकि ग्राफ में क्या होता है नोड और वर्टाइसेस होती है जिससे ये आपस में कनेक्ट रहेंगे और सारी चीज़ों को जो है वो एक ही साथ यूटिलिटीज़ मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि three utilities problem is the application of graph data structure. अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, जिसमें कंसिडर करते हैं पाइथन कोड। अब यहाँ पे देखिए एक पाइथन कोड दे रखा है, दो क्लास है एम्प्लॉय और ट्रेनी। अब यहाँ पे हमें मेटा क्लास एब्स्ट्रैक्ट क्लास बना रखी है और ये एब्स्ट्रैक्ट मेथड है। मैं आपको यहाँ पे पहली चीज़ बताना चाहता हूँ, यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, कि फॉलोइंग स्टेटमेंट कौन से ट्रू हैं। तो ध्यान से देखिए, अब यहाँ पे दो इन्होंने बता रखे हैं, तो only first is true, second, both second and third are true, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे एक चीज़ को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए कि किस टाइप से इसका जो है वो आंसर है। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे उन्होंने बताया कि which of the following statement are true, कि कौन से फॉलोइंग स्टेटमेंट हैं वो ट्रू हैं। Class employee can not be initiated at is is abstract class. ध्यान से यहाँ पे देखिए, ये एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, ये इनिशियलाइज नहीं हो पाएगी, हमें याद रखना है यहाँ पे एरर आती है, तो हमारा फर्स्ट वाला कंडीशन जो है वो ट्रू होगी। अब आप यहाँ पे क्लास ट्रेनी को देखिए, जब हम इस क्लास ट्रेनी में से यहाँ पे एम्प्लॉय की तरफ वो हो रहा है, तो यहाँ पे जब हम इसे इम्प्लीमेंट करेंगे तो यहाँ पे ही एरर आ गई है, मतलब यहाँ पे मंथली सैलरी जो है उसको ही हमने डिफाइन नहीं किया है, तो क्लास ट्रेनी जो है वो भी एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगी। तो यहाँ पे क्लास ट्रेनी इनिशिएटेड नहीं हो पाएगी क्योंकि हमने इम्प्लीमेंट नहीं करा है मंथली सैलरी मेथड को। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो आएगा इसका आएगा both first and second are true, क्योंकि यहाँ पे हमें यही चीज़ें बतानी है कि कौन से स्टेटमेंट ट्रू है। आप जब इस कोड को रन करेंगे पर्टिकुलर तो आपको पता चल जाएगा कि किस टाइप से यहाँ पे एरर आ रही है। यहाँ पे इनिशिएट नहीं हो पाया है, यहाँ पे कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म इनिशिएट नहीं हो पाएगा क्योंकि वो यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, मतलब इनिशिएट नहीं हो पाएगा। इसी के साथ साथ यहाँ पे ट्रेनिंग में भी नहीं हो पाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की तरफ बढ़ते हैं। वैल्यूज दे रखी है 823, 863 और नम की वैल्यू दे रखी है। अब यहाँ पे ध्यान से एक बात को समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों, ये थोड़े लॉजिकल बेस्ड क्वेश्चन हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस पहले भी सॉल्व कर रखे हैं। Values 823, 863, zero index 1 index, num नाम का एक नया वेरिएबल है, वैल्यूज जा रही है जीरो, जीरो से लेके कहाँ तक जा रही है, देखिए आखिरी तक। तो ये जीरो में क्या था, 823 था, और ये जीरो से लेके लास्ट तक, तो जीरो से लेके लास्ट तक, तो जीरो और वन तो यहाँ पे भी है। जब हम इसे कंप्यूट करेंगे तो नम में हमारी वैल्यू 823 आएगी। फॉर रो इन रेंज जीरो से लेंथ ऑफ वैल्यू, तो लेंथ कितनी है इसकी 1 और 2, तो इसकी 2 है, तो ये 0 से 2 तक, मतलब 0 से 1 तक ही चलेगा। तो ये 0 और 1, 1 तो एक्सक्लूड हो जाएगा, ठीक है, 0 से 2 तक तो 1 और 2, तो ये 0 से 1 तक ही चलेगा, 1 एक्सक्लूड हो जाएगा, तो 823 वैल्यू को लेगा, फिर कॉलम वाली वैल्यू को लेगा और इसको जो है वो ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा। आपको सिर्फ यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये यहाँ पे ये जो वैल्यू है 823 इसी को लेके कंप्यूट करना है, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने एक चीज़ बता दी है कि नम में जो है वो वैल्यूज़ अलग जा रही है, ठीक है। यहाँ पे आप पूरा अच्छे से समझ सकते हैं कि किस टाइप से वैल्यूज़ अलग जा रही है। अब आप यहाँ पे जब कंडीशन चेक करेंगे num is greater than values row of column, जब आप इन्हें चेक करेंगे और नम की वैल्यू प्रिंट करवाएंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो 23 आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो वैल्यू है वो बार-बार चेंज होती जाएगी according to the, according to the loop. जब जब लूप चलता रहेगा, लूप में एग्जीक्यूशन होगा, तो यहाँ पे वैल्यूज चेंज होती जाएगी। जब आप इसे रन करेंगे तो इसकी जो वैल्यू है वो 823 की, यहाँ पे जब आखिरी में आप नम की वैल्यू प्रिंट करवाएंगे तो 23 आएगी जब आप इसे अच्छे से रन कर लेंगे, ठीक है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट्थ की तरफ बढ़ते हैं। Question number eighth last question है आज की सीरीज का। इसी के साथ साथ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमें कोड आउटपुट बताना है इस गिवन बिलो कोड का। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, डेटा 50 है, ट्राई है, और हमें यहाँ पे डेटा बता रखा है, फिर एक्सपेक्ट बता रखा है, और यहाँ पे फाइनली बता रखा है, और फिर यहाँ पे हमें क्या बता रखा है, एल्स बता रखा है। एक बात नोटिस करिए आपने, फाइनली और एल्स दोनों साथ में, एल्स ब्लॉक यहाँ पे फॉलोइंग कर रहा है फाइनली ब्लॉक को, फाइनली ब्लॉक के अंदर आप देखिए एल्स ब्लॉक है, और जब भी ऐसा होता है तो पाइथन एक एरर फेंकता है जिसको हम बोलते हैं सिंटैक्स एरर। तो इसका आंसर यहाँ पे सिंटैक्स एरर होगा। कभी भी फाइनली ब्लॉक के अंदर एल्स ब्लॉक जो है, एल्स ब्लॉक फॉलोइंग कर रहा है फाइनली ब्लॉक को, तो यहाँ पे ये पाइथन सपोर्ट नहीं करता है। तो दोस्तों इस टाइप से आज की वीडियो थी। I hope आपको बहुत सारे क्वेश्चन से समझ आए होंगे। कुछ भी डाउट है आप comment section में पूछिए। ये वीडियोस में हमने ये देखा कि हमारे जो प्रीवियस क्वेश्चंस रह गए थे उन्होंने हमें उन्हें कैसे सॉल्व करना है। इसी के साथ साथ आप मैक्सिमम प्रैक्टिस कीजिए। जब आप इन कोड को रन करेंगे तो पूरे अच्छे से आउटपुट आ जाएंगे। कुछ भी डाउट हो comment section में पूछिए। इसी के साथ साथ आने वाली वीडियोस जो रहेगी उसमें भी हम प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से करेंगे। उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट्स करके ज़रूर बताइए अगर कुछ डाउट है तो। Thanks for watching the video.